क्या आपने कभी कोई ऐसा निर्णय लिया है या फिर कोई ऐसा काम किया है जिसके लिए आपको बाद में पछतावा हुआ हो? अगर ऐसा हुआ है तो आप अकेले नहीं हैं। कई बार इंसान बिना सोचे समझे या फिर नादानी में ऐसे काम कर जाता है जिस कारण उसे बाद में पछताना पड़ता है। वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गलत काम कर देते हैं या फिर गलत फैसला ले लेते हैं और इसके बारे में उन्हें तब तक पता नहीं चलता जब तक कोई उन्हें न बताए। हो सकता है आपने भी कई ऐसे फैसले लिए हों या काम किए हों जिनके बारे में अगर आप सही से सोचें तो आपको पता चलेगा कि काश अगर आपने वो काम नहीं किया होता तो आज आपकी लाइफ कुछ और ही होती। हम में से कई लोग कुछ पछतावे से बच सकते हैं, लेकिन इसके लिए अधिकतर लोग जिन गलतियों को करते हैं जिसके कारण उन्हें पछतावा होता है, उन्हें ध्यान में रखना होगा और उनसे सीख लेनी होगी। इसलिए आज हम कुछ ऐसे पछतावे या गलत निर्णय के बारे में बता रहे हैं जो अधिकतर लोग करते हैं और आपको उनसे बचना चाहिए। मित्रों, जिंदगी में हमारा सबसे बड़ा पछतावा क्या होगा कि यदि हमने भगवान का स्मरण नहीं किया, भगवान की भक्ति हृदय में नहीं आई, तो सबसे बड़ा पछतावा यही है। सबसे बड़ा पछतावा ये कि पूरे जीवन की श्वास भोगों में चली गई और भगवान का नाम जप नहीं हुआ, भगवान का स्मरण नहीं हुआ। यदि भगवान का स्मरण हो रहा है तो फिर पछतावा नहीं, एकमात्र केवल भगवान का स्मरण और साथ में अच्छे कर्म ही सब कुछ है। कई लोग सोचते हैं कि मुझे जब कोई मेडिकल प्रॉब्लम है ही नहीं तो मैं बढ़ते वजन या खराब लाइफस्टाइल पर क्यों ध्यान दूं। फिर जब वजन बढ़ने या अन्य कारण से शारीरिक समस्याएं आने लगती हैं, तब उन्हें पछतावा होता है कि काश उस समय ही मैंने अपने आप पर कंट्रोल कर लिया होता। इसलिए हमेशा अपनी सेहत पर ध्यान दें ताकि बाद में पछतावा ना हो। आमतौर पर बचपन या स्कूल के दोस्त हमारे लिए खास होते हैं। इसके बाद करियर बनाने के लिए दोनों का या दोनों में से किसी एक का दूर चला जाना काफी खलता है। शुरुआत में तो दोनों संपर्क में रहते हैं, लेकिन कुछ समय बाद काम, पढ़ाई आदि के कारण दोनों अधिक व्यस्त हो जाते हैं। ऐसे में फिर लगता है कि काश हमारे पहले वाले दिन ही वापस आ जाते, जिसमें हम दोनों एक दूसरे के क्लोज हुआ करते थे। इसके लिए दोस्तों से संपर्क बनाए रखें और हमेशा उनके टच में रहें।
हम में से अधिकांश लोगों के लिए यह काफी पछतावे वाली बात होती है कि उन्होंने किसी ऐसे व्यक्ति को छोड़ दिया है जो आपसे बहुत प्यार करता था। हो सकता है आपका प्यार दोनों के मनमुटाव के कारण टूटा हो या किसी अन्य कारण से, लेकिन इस बात का पछतावा हमेशा रहेगा कि वो आपसे दूर चला गया है। इसलिए कभी भी रिलेशनशिप में ऐसे स्थिति न आने दें जिसके कारण आपको बाद में पछताना पड़े। अधिकतर लोग नौकरी लगने के कई सालों बाद तक बचत करना शुरू नहीं करते हैं। बाद में आपको अफसोस होता है कि काश आपने छोटी सी भी बचत के साथ शुरुआत की होती तो आपके पास एक अच्छा खासा फंड जमा हो गया होता। हम में से कई लोगों को समझ आता है कि उन्हें खुद पर विश्वास नहीं है, जिस कारण वे कुछ नहीं कर पाए। कई बार लोग खुद पर विश्वास न होने के कारण कुछ कामों को करने से बचते हैं या वो काम नहीं करते। फिर कुछ समय बाद उन्हें एहसास होता है कि काश उन्होंने अपने ऊपर थोड़ा विश्वास किया होता तो आज वे कुछ और ही होते। इसलिए खुद पर विश्वास करना न छोड़े। कई बार लोग किसी पारिवारिक समस्या या अन्य कारणों से अपनी ड्रीम जॉब को या अपने सपनों को तोड़ देते हैं, जिसका पछतावा उन्हें जिंदगी भर रहता है। कई बार वे बाद में सोचते भी हैं कि काश जॉब के लिए अप्लाई किया होता और परिस्थितियों थोड़ा मुकाबला किया होता तो आज उनकी ड्रीम जॉब उनके हाथ में होती। कई लोग अच्छी जॉब के कारण अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ देते हैं। फिर जब उन्हें बाद में लगता है कि उन्हें जॉब के साथ पढ़ाई को भी अहमियत देनी थी, इसके बाद उनके पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं रह जाता। इसी कारण से पढ़ाई को भी अहमियत दें, क्योंकि पढ़ाई कभी बर्बाद नहीं जाती, वो हमेशा आपको जीवन में आगे ही बढ़ाती है। इसलिए पढ़ाई और जॉब का बैलेंस बनाते चलें। माता पिता बनना जीवन का सबसे बड़ा सुख होता है, लेकिन आचार्य चाणक्य के अनुसार संतान सुख से बड़ी खुशी तब मिलती है जब बच्चे माता पिता का नाम जग में रोशन करें। संतान को कामयाब बनाने के लिए पेरेंट्स हर संभव कोशिश करते हैं ताकि उसे जीवन की हर सुख सुविधाएं मिल पाएं। चाणक्य ने माता पिता और संतान को लेकर बहुत महत्वपूर्ण विचार साझा किए हैं। चाणक्य ने बताया है कि मनुष्य का सबसे कौन सा होता है। कहते हैं ये ऐसा पाप है जिसकी माफी ईश्वर के घर भी नहीं मिलती। चाणक्य नीति कहती है कि एक मनुष्य हथियार से ज्यादा अपने शब्दों से दूसरों का घायल कर सकता है।
कड़वे बोल ऐसी चीज है जो बिना हाथ लगाए दूसरों पर वार कर सकते हैं। चाणक्य ने एक कथन में कहा है कि जो व्यक्ति माता-पिता के लिए अपनी जुबान की ताकत का इस्तेमाल करता है, उससे बड़ा पाप जीवन में कोई नहीं। इस कथन का अर्थ है माता-पिता के लिए अपशब्द बोलने वाला इंसान महापापी कहलाता है। माता-पिता को ईश्वर का दर्जा दिया गया है। पेरेंट्स अपनी बच्चे की खुशी के लिए पूरी जिंदगी झोंक देते हैं। चाणक्य ने बताया है कि जिस तरह तीर से निकाल बाण वापस नहीं लौटता, उसी प्रकार जुबान से निकले शब्द कभी वापस नहीं लिए जा सकते। अक्सर व्यक्ति क्रोध में माता-पिता को भी कड़वे बोल बोल जाता है, लेकिन जब सब सही होता है तो व्यक्ति के पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं बचता। याद रखें, हमारा एक गलत वाक्य या शब्द उनके दिल को गहरी ठेस पहुंचा सकता है। ऐसे में अगर वो माफ भी कर दें, लेकिन ईश्वर कभी इस गलती को माफ नहीं करता। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और वह जीवन में सामाजिक रूप से कई रिश्ते बनाता है जो उसके जीवन को प्रभावित करते हैं। हम आजीवन कई रिश्तों में बंधते हैं जो हमारे विकास में योगदान देते हैं। हमारी गतिविधियों से सिर्फ हमारा जीवन ही प्रभावित नहीं होता, बल्कि हमारे अपनों का जीवन भी प्रभावित होता है। जीवन में जाहिर है कि हम कुछ गलतियां भी करेंगे जिनका प्रभाव हमारे आसपास के लोगों पर भी पड़ेगा। जब हमारे किसी एक्शन का दुष्परिणाम होता है तो हमें ग्लानि या पछतावा भी हो सकता है। इस तरह ही भावनाएं सामान्य हैं और हर मनुष्य के अंदर आती हैं, लेकिन कई बार हम इस भावना से निकल नहीं पाते और यह हमारे मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। ग्लानि एक नकारात्मक भाव है और यह मुख्यतः अतीत की किसी घटना से जुड़ा है। ग्लानि आपको अतीत में जीने पर मजबूर करती है, जो आपके वर्तमान और भविष्य दोनों को प्रभावित करता है। उदाहरण के तौर पर, हो सकता है आपने किसी प्रेजेंटेशन पर मेहनत नहीं की और आप ऑफिस में एक बड़ी पदोन्नति से चूक गईं। इस बात का मलाल आपको रहेगा कि आपने तब मेहनत क्यों नहीं की। हालांकि इस स्थिति से सीख लेने की जरूरत है, लेकिन अतीत के बारे में सोचकर आप वर्तमान में भी पूरी मेहनत नहीं कर रही हैं और इसका प्रभाव आपके भविष्य पर पड़ेगा। पछतावा होने पर भी आप गुजरे हुए कल को बदल नहीं सकते, इसीलिए उस भावना से बाहर निकलना ही बेहतर होता है। सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि जिस स्थिति को लेकर परेशान है वह गुजर चुकी है और उसे बदला नहीं जा सकता।
अतीत में रहना आपसे भविष्य को सुधारने का अवसर भी छीन लेता है। इसलिए जो बीत गया उसे जाने दें। जो विचार आपको परेशान कर रहे हैं उन्हें बाहर निकालें। किसी भी बात को अपने अंदर रखकर आप नकारात्मकता को बढ़ाती हैं। इसे अपने सिस्टम से बाहर जाने दें। किसी दोस्त या साथी से अपने मन की बात कहें या उसे लिख लें। इससे आप इस विचार से मुक्त हो पाएंगी और उससे जुड़ी भावनाएं भी धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगी। अतीत से सीख लें और भविष्य को बेहतर बनाएं। आपसे जो गलती हो गई उसको सीख के तौर पर देखें और सुनिश्चित करें कि आप भविष्य में ऐसी कोई गलती ना करें। हमेशा दूसरों के अनुसार नहीं, अपनी खुशी के लिए जिएं। हम अक्सर कई कदम दूसरों के अनुसार लेते हैं जो आजीवन एक रिग्रेट बनकर रह जाता है। अपने जीवन के निर्णय खुद लें ताकि उसके परिणाम को आप साफ मन से अपना सकें। अगर दूसरों के कहे अनुसार चलेंगी तो जीवन भर ग्लानि में रहेंगी और जीवन का आनंद नहीं ले पाएंगी। मेडिटेशन यानी ध्यान मानसिक स्वास्थ्य के लिए सबसे अच्छा है। यह आपके मस्तिष्क में सकारात्मक ऊर्जा का विस्तार करता है और नकारात्मक विचारों को बाहर करता है। यह आपको खुद को एक्सेप्ट करना भी सिखाता है जो सुखद जीवन के लिए आवश्यक है। mahabharat का युद्ध हर मनुष्य को अपने जीवन में लड़ना है। जब तक तुम नहीं लड़ोगे तब तक आप मुक्त नहीं होगे। परंतु आप सोच रहे होंगे कि ये युद्ध लड़ना कहाँ है। तो श्री कृष्ण ने तेरहवें अध्याय में बताया कि यह शरीर ही वह क्षेत्र है जहां यह युद्ध होता है। अब प्रश्न है कि शरीर में किससे युद्ध करना है? तो शरीर में दो सेनाएं हैं, एक पांडव अर्थात पुण्यमयी और एक कौरव अर्थात पापी। इनमें प्रत्येक योद्धा उपस्थित है और वो इस प्रकार है। अभिमन्यु अर्थात अभय मन, वह मन जिसमें अब भय नहीं हो, जो भय से मुक्त है। अभिमन्यु अर्जुन का पुत्र है, अर्जुन से उत्पन्न हुआ है। अर्जुन का अर्थ है अनुराग। मनुष्य का इष्ट के प्रति राग ही अनुराग कहलाता है। उसी अनुराग से अभिमन्यु अर्थात अभय मन होता है। ध्यान रहे कि मन तो पहले ही है, परंतु पहले उसमें भय था, परंतु अनुराग ने उसे अभय बना दिया। जब भक्ति करते हैं तो मन भय से परे कर दिया जाता है। अब भय तो उस मन में है ही नहीं। उधर देखे तो भीष्म का अर्थ है भ्रम।
यहां बड़ा भयंकर योद्धा है, समस्त कौरवों का सेनापति है। यह भ्रम ही है। मनुष्य को जब तक इस संसार के मायाजाल का पता नहीं लगता तब तक भ्रम बड़ी तबाही करता है। परंतु अनुराग अर्थात अर्जुन उसे अपने धनुष से बाणों की शैया पर लिटा देता है। धनुष का अर्थ है ध्यान। अनुरागी व्यक्ति ध्यान के द्वारा अपने भ्रम को हटा देता है, परंतु उसके बाद सेनापति होते हैं द्रोण। द्रोण का अर्थ है द्वैत। जब तक यह लगता है कि मैं ईश्वर से अलग हूं, उसे ही द्वैत कहते हैं। यह बड़ा षड्यंत्रकारी है, अलग अलग व्यूह बनाता है, चक्रव्यूह भी बनाता है, और इसके चक्रव्यूह में अभिमन्यु अर्थात अभय मन फंस जाता है और मारा जाता है। वर्तमान में हमारा मन भय में रहता है। जब ये अभय हो जाएगा तो बड़ा जबरदस्त हो जाएगा, परंतु द्वैत इसे फंसा लेगा, द्वैत खत्म कर देगा। द्रोण का पुत्र है अश्वत्थामा अर्थात आसक्ति। यह अंत तक रहता है। अश्वत्थामा अर्थात आसक्ति अमर है। किसी वस्तु में लगाव होना ही आसक्ति है। इसे मारा नहीं जा सकता, परंतु निष्क्रिय किया जाता है। इधर पांडवों में पांच पांडव है, जिनके मतलब कुछ इस प्रकार है। पांडुपुत्र पांच है। पांडु का अर्थ है पुण्य। पांडु की पत्नी कुंती है। कुंती का अर्थ है कर्तव्य। जब कुंती कर्तव्य का पांडु पुण्य के साथ संबंध होता है तो युधिष्ठिर रूपी धर्म भीम यानी भाव अर्जुन यानी अनुराग नकुल यानी नियम और सहदेव यानी सत्संग, इन सब का जन्म होता है। उधर धृतराष्ट्र अर्थात अज्ञान से दुर्योधन अर्थता मोह उत्पन्न होता है। ये मोह ही सबका राजा है। मनुष्य के अंदर होने वाले युद्ध यही बड़ा प्रबल है। परंतु जब अनुराग अर्थात अर्जुन मनुष्य में प्रकट होता है तो स्वयं श्री कृष्ण अंतरात्मा से उसका मार्गदर्शन करते हैं, उसे बार बार हृदय में होने वाले युद्ध के लिए प्रेरित करते हैं। दुर्योधन अर्थात मोह को अंत में भीम अर्थता भाव ही खत्म करता है। यही गीता समझाना चाहती है, परंतु कुछ विद्वानों ने उस गीता के मर्म को वर्तमान से जोड़ा ही नहीं, सिर्फ एक कहानी बताकर छोड़ दिया, जबकि प्रत्येक श्लोक का अर्थ मन के स्तर पर है, जैसा कि मैंने ऊपर बताया। परंतु हम mahabharat को एक कहानी समझकर बैठ जाते हैं, जबकि यह युद्ध हम सबको करना है, सबको उस मोह को खत्म करना है। इसीलिए तो गीता हम सबको मिली, वरना अर्जुन तक ही रह जाती।
परंतु भाषा विद्वानों ने इसका सिर्फ भाष्य ही किया है, कभी भाव तक नहीं पहुंचे। गीता अर्थ मन के स्तर पर है। गीता के 18वें अध्याय में भगवान ने कहा है, मन मना भव, अर्थात अपने मन को मुझ में एकाग्र करो। यही है गीता का मूल उद्देश्य, सब तरफ से मन और बुद्धि को हटाकर एक परमात्मा के स्वरूप में एकाग्र करना। इस अभ्यास से ही भगवान हमको विषय सागर से पार कर लेंगे। गीता का मूल उद्देश्य है काम विकार पर जीत पाना। भगवान ने गीता में अनेक बार कहा है कि काम विकार तुम्हारा महाशत्रु है। इस महाशत्रु पर ज्ञान की तलवार से से जीत पहनो। मनमना भव की स्थिति में स्थिति रहने से ही हमें ईश्वरीय शक्ति मिलेगी, जिससे हम काम विकार पर जीत कर सकते हैं। हमारे जीवन का उद्देश्य निर्विकारी गृहस्थ जीवन जीना होना चाहिए। shrimad bhagwat geeta, जिसमें मानव जीवन से जुड़ी अनेकों बातों का वर्णन किया गया है, बताया जाता है इसमें श्री कृष्ण द्वारा दिए गए वो उपदेश हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि अगर वर्तमान समय में यानी कलयुग में मानव अपनाता है तो वो जीवन में सफल तो होता है, बल्कि अपने जीवन को बेहतर तरीके से जी पाने में और समाज में मान सम्मान पाने में कामयाब होता है। किसी भी व्यक्ति के जीवन में समस्याओं के पैदा होने का मुख्य कारण है गलत सोच। गीता में वर्णन किया गया है कि गलत सोच जीवन की एकमात्र सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है। तो इसके विपरीत सही ज्ञान प्रत्येक इंसान की समस्त मुश्किलों का एकमात्र समाधान माना जाता है। इस संदर्भ में श्री कृष्ण कहते हैं कि व्यक्ति को हमेशा अपने मन पर विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ही बार-बार मनुष्य को धोखा देता है। अतः व्यक्ति को मन के अतिरिक्त हमेशा अपने कर्म पर केंद्रित रहना चाहिए। ये ही हर एक का परम कर्तव्य है। गीता में उल्लेख मिलता है कि श्री कृष्ण के अनुसार मानव जीवन का आधार है प्रेम। जिस किसी के जीवन में प्रेम है, केवल वही व्यक्ति जीवन में शांति पा सकता है, क्योंकि शांति प्रेम में ही निहित है। ऐसा कहा जाता है कि अगर जीवन में प्रेम नहीं हो तो वो व्यक्ति चाहे सब कुछ पा भी ले, परंतु बावजूद इसके वह व्यक्ति संतुष्टि नहीं मिलती। जिस व्यक्ति के मन में अधिक अहंकार, ईर्ष्या और द्वेष घर कर जाता है, उसका पतन निश्चित हो जाता है।
गीता में कहा गया है कि यह सारी वृत्तियां इंसान के साथ दीमक की तरह चिपक जाती है और धीरे धीरे इंसान को अंदर से खोखला कर देती है। कहा जाता है कि इंद्रियों से परे बुद्धि, बुद्धि से परे मन और मन से श्रेष्ठ चेतना यानी आत्मा है। गीता के अनुसार बिना आत्मा के कोई कर्म नहीं हो सकता, इसलिए आत्मा हर कर्म की भागीदार मानी जाती है। इसलिए कर्मों को उच्च रखना चाहिए। श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, मानव शरीर ही वह क्षेत्र है जहां युद्ध होता है। इसमें दो सेनाएं हैं, एक पांडव अर्थात पुण्यमयी और एक कौरव अर्थात पापी। अतः मनुष्य हमेशा दोनों के बीच में ही उलझा रहता है और कभी जीवन में शांति नहीं प्राप्त कर पाता। भगवद गीता को हिंदू धर्म ग्रंथों में एक मुख्य स्थान दिया गया है। गीता का उपदेश भगवान श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को युद्ध की भूमि में दिया गया सर्वश्रेष्ठ ज्ञान है। इस ज्ञान के द्वारा ही अर्जुन को सही और गलत के बीच का अंतर पता चल सका और इसी के आधार पर अर्जुन ने युद्ध में विजय हासिल की। mahabharat के युद्ध में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के सारथी बने और अर्जुन को गीता का उपदेश दिया। यह उपदेश जितना उस दौरान प्रासंगिक था उतना आज भी है, क्योंकि आज के समय में मनुष्य का जीवन ही एक युद्ध बनता जा रहा है। ऐसे में आप यहां जान सकते हैं कि किन परिस्थितियों के कारण मनुष्य पाप में भागीदार बनता है और इससे किस प्रकार बचा जा सकता है। केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुष अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः। इस श्लोक में अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से यह प्रश्न पूछता है कि मनुष्य न चाहते हुए भी बुरे कर्म क्यों करता है, जिसके उत्तर में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य की वासना और निहित स्वार्थ के चलते ही वह पाप करने के लिए विवश हो जाता है। पाप करने की सबसे बड़ी वजह मनुष्य की काम भावना, किसी चीज को पाने की इच्छा है, क्योंकि काम वासना से क्रोध उत्पन्न होता है और क्रोध से भ्रम पैदा होता है, जिससे सबसे पहले बुद्धि नष्ट हो जाती है और यही मनुष्य के विनाश का कारण बनती है। भगवान श्री कृष्ण आगे कहते हैं कि जिस प्रकार धुआं अग्नि को ढक देता है, ठीक उसी तरह काम, मोह और वासना भी मनुष्य के ज्ञान को ढक देती है। इन्हीं कारणों के चलते मनुष्य पाप करने के लिए विवश हो जाता है। भगवान श्री कृष्ण पाप से बचने के कुछ उपाय भी गीता में बताते हैं, जिसके अनुसार मनुष्य को आसक्ति या विरक्ति के प्रभाव के अधीन नहीं होना चाहिए। जब किसी व्यक्ति में आसक्ति और विरक्ति का अभाव होता है तो उस जीवन को ही उत्तम माना जाता है।
अगर कोई व्यक्ति किसी के साथ हिंसा का मार्ग अपनाता है, उसे शारीरिक रूप से नुकसान पहुंचाता है, किसी की हत्या करता है, तो भगवत गीता में इसे महापाप माना गया है। चोरी करना भी महापाप है। हालांकि चोरी का अर्थ सिर्फ धन, धन लाभ के उपाय चुराना नहीं है। अगर आप किसी की सफलता, उसकी प्रतिष्ठा छल से चुराते हैं तो यह भी महापाप माना गया है। किसी भी स्त्री या पुरुष की मर्जी के बिना उसे अपनी वासना का शिकार बनाना भी महापाप में गिना जाता है। वासना के चलते किसी की मर्यादा भंग करना अनुचित है। अगर आप किसी भी वस्तु का ज्यादा लालच करते हैं, फिर चाहे वह धन हो, खाने पीने की चीज हो या पहने ओढ़ने की कोई वस्तु हो आदि, इसे भी महापाप कहा गया है। ईर्ष्या करना भी महापाप में सम्मिलित है। ऐसा इसलिए क्योंकि ईर्ष्या करना एक सामान्य भाव लगता है, लेकिन व्यक्ति इसके चलते कई अनुचित मार्गों को चुनता है। अहंकार में चूर व्यक्ति सही गलत का निर्णय नहीं कर पाता है। गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को वस्त्र बदलने की जगह हृदय परिवर्तन पर केंद्रित करना चाहिए। गीता के अनुसार जवानी में जिसने ज्यादा पाप किए हैं उसे बुढ़ापे में आकर भोगना पड़ता है। श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार आनंद हमेशा मनुष्य के भीतर ही होता है, परंतु मनुष्य उसे बाहरी सुखों में ढूंढता है। भगवान की उपासना केवल शरीर से ही नहीं, बल्कि पूरे मन से करनी चाहिए। भगवान का वंदन उन्हें प्रेम बंधन में बांधता है। मनुष्य अपनी वासना की वजह से ही पुनर्जन्म लेता है। मनुष्य अपनी इंद्रियों को अगर अधीन में कर ले तो उसके जीवन में कभी विकार और परेशानियां नहीं आती हैं। संयम, सदाचार, स्नेह और सेवा जैसे गुण मनुष्य में कभी भी सत्संग के बिना नहीं आते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को स्वयं को ईश्वर में लीन कर देना चाहिए। ईश्वर के सिवाय मनुष्य का कोई नहीं होता है। इसके साथ ही यह मानकर कर्म करना चाहिए कि वह भी किसी का नहीं है। भोग से मिलने वाला सुख क्षणिक होता है, जबकि त्याग में स्थायी आनंद मिलता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि सत्संग ईश्वर की कृपा से मिलता है, परंतु कुसंगति में भी मनुष्य अपने कर्मों से पड़ता है। अपि चेत्सु दुराचारो भजते मामनन्य भाग साधुरेव स मंतव्यः सम्यग्वसितो हि सः।
एकमात्र ईश्वर परमपिता भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि यदि कोई बहुत ही दुराचारी व्यक्ति भी प्रेम व भक्ति के अनन्य भाव से हमको भजता है तो वह साधु है, क्योंकि उसने भली भांति निश्चय कर लिया है कि परमपिता परमेश्वर कृष्ण के भजन के समान अब अन्यत्र कहीं कुछ नहीं है। यदि कोई व्यक्ति जीवन में बहुत पाप करता है, उसने कभी कोई पुण्य पाप का विचार किया ही नहीं है, केवल अपने भौतिक व इंद्रियों के सुख के लिए ही जीवन जिया है। किसी कारणवश यदि उसको अपने किए गए पाप का बोध हो जाए, अर्थात वो अच्छी तरह जान ले कि हमने अब तक जीवन में जो भी पाप कर्म किए वो बहुत ही गलत थे, अब वो क्या करे? वो सदैव इस चिंतन में है कि हमारे पाप कैसे कटेंगे, जो हमने कमाया वो व्यर्थ था, उसको प्रायश्चित होता है। जब जीवात्मा अपने पाप कर्मों का प्रायश्चित करती है तो उसकी आत्मा पवित्र होती है। वो सदैव इस पाप को मिटाने के लिए युक्ति की तलाश करती है। यहां परमेश्वर कृष्ण कहते हैं कि वो अपने पापों का प्रायश्चित करके दोबारा पाप न करें, ऐसा निश्चित करके अनन्य भाव से हमको भजना प्रारंभ करता है, अर्थात उसका अब मेरे सिवा कोई आलंब नहीं है। भगवान कहते हैं कि ऐसी स्थिति में वो मेरी नजर में साधु हो गया तथा मेरा प्रिय भक्त हो गया, क्योंकि उसने निश्चित कर लिया कि मेरे भजन के समान अब उसके लिए कुछ भी नहीं है। हमने अब तक जो भी कर्म किए हैं उन सब कर्मों का एकांत में चिंतन करें। हमने क्या गलत किया, हमसे कहां कहां कब पाप हुआ, आत्मचिंतन करें। अभी बहुत समय है, उन पापों का प्रायश्चित करें। अब संकल्प लें कि कभी भविष्य में कोई भी पाप नहीं करेंगे। वह शेष जीवन निष्काम कर्म करते हुए भगवान की भक्ति में व्यतीत करेंगे। कृष्ण के अलावा मेरा कोई नहीं है, उसके भजन के समान सुख अन्यत्र कहीं नहीं है। ऐसा करने पर आप भगवान के प्रिय बन जाएंगे तथा आपका जन्म सार्थक हो जाएगा। इस मानव जन्म का मूल उद्देश्य समाज के लिए कुछ अच्छे कार्य निष्काम भाव से करते हुए स्थिति प्रज्ञ बने रहना व अपने जीवन को हरि चरणों में समर्पित करना ही है। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि किसी भी मनुष्य को आसक्ति या विरक्ति के प्रभाव के अधीन नहीं होना चाहिए। आसक्ति विरक्ति का अभाव होना उत्तम जीवन माना जाता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि रजोगुण आत्मा को भ्रमित कर उसे यह विश्वास दिलाता है कि सांसारिक सुख से ही सब कुछ है, जिस कारण किसी भी मनुष्य में इन्हें प्राप्त करने की कामना उत्पन्न होती है। कामना से लोभ उत्पन्न होता है और लोभ पूर्ण न होने पर क्रोध उत्पन्न होता है।
कामना, लोभ और क्रोध, इन तीनों विकारों से ग्रस्त होकर मनुष्य पाप करता है। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि हमारी अंतरात्मा पाप करते हुए पश्चाताप का बोध कराती है, हमें रोकती है। भगवान का अंश होने के कारण हम में स्वाभाविक रूप अच्छाइयां मौजूद रहती हैं, जिसके कारण हम में अंतर्बोध की स्थिति होती है और अंतर्बोध के कारण हमें कहीं न कहीं पता होता है कि हम क्या कर रहे हैं। अंतरात्मा की आवाज हमें ऐसे कृत्य करने से रोकती है, लेकिन हम फिर भी नहीं रुकते, बल्कि अपनी कामना पूर्ति के लिए पाप करते हैं। इसलिए हम यह कहकर नहीं बच सकते कि चोरी, ठगी, निंदा, लूट खसोट, हत्या, अत्याचार और भ्रष्टाचार पापजन्य कृत्य नहीं है। हमारी अंतर्दृष्टि यह बोध कराती है कि ये सब कार्य पापजन्य हैं, फिर भी हम ऐसे कार्य करते हैं जैसे कि कोई शक्ति हमें बलपूर्वक ऐसा करने के लिए विवश करती है। लोभ कामनाओं को प्रबल करता है, जबकि क्रोध कुंठित इच्छा है। भगवान श्री कृष्ण आगे कहते हैं, धूमेनाव्रियते वह्निर्यथा दर्शो मलेन चे यथोल्बेनावृतो गर्भस्तथा तेनेदमावृतम। अर्थात जैसे अग्नि धुएं से ढकी रहती है, दर्पण धूल से आवृत रहता है तथा भ्रूण गर्भाशय से अप्रकट रहता है, उसी प्रकार से कामनाओं के कारण मनुष्य के ज्ञान पर आवरण पड़ा रहता है। मतलब मनुष्य की बुद्धि पर भी पर्दा पड़ जाता है। ज्ञान पर जब काम या वासना का प्रभाव बढ़ जाता है, तब वह हानिकारक हो जाता है। इस विषय में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, आवृतन ज्ञान मेतेन ज्ञानिनो नित्य वैरिणा कामरूपेण कौन्तेय दुष्पूरेणानलेन च। अर्थात ज्ञानी पुरुष का ज्ञान भी अतृप्त कामना रूपी नित्य शत्रु से आच्छादित रहता है, जो कभी संतुष्ट नहीं होता और अग्नि के समान जलता रहता है। कहने का अर्थ है कि कामना ऐसी भावना है जो ज्ञानियों को भी लोभ और क्रोध में फंसाकर रखती है।